हेलो दोस्तों, आज मैं आपको बताऊँगी कि हमारा व्यवहार जो है वो ही हमें श्रेष्ठ बनाता है। इसके ऊपर मैं आपको एक कहानी बताती हूँ कि एक बार एक आदमी जो था बर्फ़ की फैक्ट्री में काम करता था और बर्फ़ की फैक्ट्री में हज़ारों वर्कर काम करते हैं, वो भी करता था। उसमें एक खासियत ये थी कि जब वो बर्फ़ की फैक्ट्री में काम करने के लिए आता था तो बाहर का जो सिक्योरिटी गार्ड था उसको वो हाय हेलो या नमस्कार ज़रूर करता था और जाते वक्त करता था बाय बाय। और सिक्योरिटी गार्ड भी उस व्यक्ति को पहचान गया। वैसे तो वहाँ काफ़ी लोग काम करते थे, लेकिन सिक्योरिटी गार्ड उस व्यक्ति को बहुत अच्छी तरह पहचानने लगा। एक दिन किसी कारण क्या हुआ, कोई तकनीक की कमी हुई होगी, जो भी हो, मतलब उस फैक्ट्री में सारे लोग निकल गए, सिर्फ वही आदमी उसमें फंस गया। तो सिक्योरिटी गार्ड को लगा कि सारे आदमी तो निकल गए, लेकिन आज वो बाय और हेलो करने वाला आदमी क्यों नहीं निकल कर आया। तो काफ़ी देर तो सिक्योरिटी गार्ड सोचता रहा। फिर वो गया अंदर, उसने देखा क्या कि वही आदमी जो उसको आते वक्त हेलो और जाते वक्त बाय करता था वो उसके अंदर ही है। तो उसने कोशिश करके उसको निकाला और पूछा कि आप ऐसे कैसे फंस गए। तो उन्होंने कहा कुछ तकनीकी की खराबी हो गई जिसके कारण मैं फंस गया, अगर तुम आज नहीं आते तो मैं मर जाता, लेकिन तुमको पता कैसे लगा। तो उसने कहा साहब जी एक आप ही तो हो, इसमें हज़ारों लोग काम करते हैं, लेकिन आप ही तो हैं, मुझे सिक्योरिटी गार्ड नहीं समझते, आप मेरा सम्मान करते हैं और आते वक्त भी आप हेलो करते हैं, जाते वक्त भी बाय करते हैं। तो मैंने सोचा आज वो क्यों नहीं आए जिन्होंने हाय और वाई करते थे, जो वो क्यों नहीं दिखाई दिए। तो मुझे दिमाग ने कहा कि अंदर जाके देखता हूँ कि शायद कोई प्रॉब्लम में तो नहीं फंस गए, इसीलिए मैं अंदर आया तो और उसको उनको निकाल लिया और बचा लिया। तो मतलब मनुष्य का व्यवहार ही श्रेष्ठ बनाता है। इस कहानी से ये शिक्षा मिलती है कि अगर वो सिक्योरिटी गार्ड मतलब वो हाय हेलो नहीं करते तो शायद वो उनको नहीं बचा पाता, लेकिन छोटी सी हाय हेलो ने ही उनको बचा लिया। इस कहानी से ये शिक्षा मिलती है।